Hello everyone, Study Today with Biplab YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस क्लास में CUET UG section two arts domain के Geography अर्थात भूगोल के पी वाई क्यू यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यानी कि पिछले वर्षों के क्वेश्चन जो कि 2022 के पेपर को सॉल्व करेंगे। I hope ये क्लास आपके CUET exam के लिए वेरी यूजफुल होगा और आपके प्रिपरेशन में बहुत ही हेल्प करेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों में इस वीडियो को, इस क्लास को शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन को देखिए। क्वेश्चन नंबर वन में गिवन है भूगोल का जनक किसे माना जाता है। ऑप्शन को देखिए, हिकेटियस, कांट, इरेस्टोस्थेनिस या टालमी। तो राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। भूगोल का जनक किसे माना जाता है? इरेस्टोस्थेनिस को माना जाता है। भूगोल का जनक इरेस्टोस्थेनिस को माना जाता है। क्वेश्चन नंबर टू को देखिए, निम्नलिखित में से किसे संभववाद का जनक माना जाता है? संभववाद का मतलब क्या होता है न, संभववाद यानी कि मानव द्वारा पर्यावरण से संसाधन प्राप्त किया जाता है, उस संसाधनों का विभिन्न संभावनाओं के रूप में बदलना संभववाद कहा जाता है। तो संभववाद का जनक किसे माना जाता है? विडाल डी ला ब्लास को। ऑप्शन डी होगा right answer. Vidal de la Blache को संभववाद का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, किस भूगोलवेत्ता का संबंध राजनीतिक अध्ययनों से नहीं था? मैकिंडर, रिचयोफेन, डडले स्टाम्प या हेटिंगटन। तो right answer Dudley Stamp. Dudley Stamp का संबंध राजनीतिक अध्ययनों से नहीं था। राजनीतिक भूगोल में विभिन्न राजनीतिक गतिविधियों का अध्ययन किया जाता है। याद रखना कि राजनीतिक भूगोल में विभिन्न राजनीतिक गतिविधियों का अध्ययन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर, मानव भूगोल में मानव तथा भौतिक पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किस आधार पर किया जाता है? ऑप्शन को देखिए तो ऑप्शन ए होगा राइट आंसर, क्षेत्रीय आधार पर। क्षेत्रीय आधार पर मानव भूगोल में मानव तथा भौतिक पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव, नव निश्चयवाद अथवा रुको और जाओ निश्चयवाद विचारधारा का प्रतिपादन किसने किया था? देखो, इस विचारधारा के अनुसार क्या होता है ना, प्राकृतिक प्राकृतिक नियमों का अगर अनुपालन किया जाए तो हम प्रकृति पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो इस नियम का प्रतिपादन किसने किया था? इस नियम का प्रतिपादन जी टेलर ने किया था। ऑप्शन ए होगा राइट आंसर।
नव निश्चयवाद अथवा रुको और जाओ निश्चयवाद विचारधारा जी टेलर ने प्रतिपादन किया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जनसंख्या आकार के अनुसार विश्व का द्वितीय बृहत्तम महाद्वीप कौन सा है? यूरोप, एशिया, अफ्रीका या उत्तरी अमेरिका? तो राइट आंसर क्या होगा? द्वितीय पूछा है यानी कि यूरोप होगा। यूरोप में जनसंख्या कितना है? 12.8% और एशिया में, एशिया में 60.5%, याद रखना है। तो दूसरा पूछा है इसलिए ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र नहीं है? अटाकामा, भूमध्य रेखीय प्रदेश, दक्षिण पूर्व एशिया या ध्रुवीय प्रदेश? तो ऑप्शन सी नहीं है पूछा है, यानी कि दक्षिण पूर्व एशिया होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनांकिकीय संक्रमण में शीघ्र वृद्धि वाली अवस्था कौन सी है? पहली, दूसरी, तीसरी या चौथी? तो ऑप्शन बी होगा दूसरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यूरोपीय देशों में लिंगानुपात अनुकूल होने का मुख्य कारण है महिलाओं का उत्प्रवास, पुरुषों का उत्प्रवास, निरंतर युद्ध या लड़कियों की जन्म दर उच्च होना। ऑप्शन बी होगा पुरुषों का उत्प्रवास। पुरुषों का उत्प्रवास के कारण यूरोपीय देशों में लिंगानुपात अनुकूल होने का मुख्य कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मानव विकास में समानता का अभिप्राय है। मानव विकास में समानता का अभिप्राय है अवसरों की समानता, अवसरों की समानता यानी कि मानव विकास का आशय मानव के संपूर्ण विकास से है, संपूर्ण विकास से है, मानव का संपूर्ण विकास से है, जिसमें सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक स्वतंत्रता के साथ शिक्षा और स्वास्थ्य भी जुड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, विश्व में वाणिज्य पशुधन पालन किस क्षेत्र में विशेष रूप से प्रचलित है? इंडोनेशिया, कनाडा, रूस या न्यूजीलैंड? तो राइट आंसर होगा न्यूजीलैंड। वाणिज्य पशुधन पालन यानी कि पशुओं से प्राप्त उत्पादों से है, जैसे कि मांस हो गया, ठीक है, मांस हो गया, खाल हो गया, ऊन हो गया, तो इन सबों को बाजार में निर्यात करना, ठीक है। तो विश्व में वाणिज्य पशुधन पालन किस क्षेत्र में विशेष रूप से प्रचलित है? न्यूजीलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, उद्यान कृषि यूरोप के किस देश में सर्वाधिक प्रचलित है? उद्यान कृषि यानी कि विभिन्न प्रकार के फल और फूलों से जो उत्पादन होता है, ठीक है, उद्यान कृषि। तो उद्यान कृषि यूरोप के किस देश में सर्वाधिक प्रचलित है? ना नीदरलैंड में है। ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसे वनों पर आधारित उद्योगों की श्रेणी में रखा जाता है? वनों पर आधारित उद्योगों की श्रेणी में रखा जाता है लाख उद्योग को, लाख, ठीक है, लाख उद्योग को।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचम क्रियाकलाप के अंतर्गत किसे शामिल नहीं किया जाता है? पंचम क्रियाकलाप के अंतर्गत बैंकिंग सेक्टर को शामिल नहीं किया जाता है पंचम क्रियाकलाप के अंतर्गत, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, चतुर्थ क्रियाकलाप में संलग्न श्रमिकों को क्या कहा जाता है? ना, चतुर्थ क्रियाकलाप में संलग्न श्रमिकों को गुलाबी कलर कहा जाता है, गुलाबी कलर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व में सर्वाधिक सड़क घनत्व निम्नलिखित में से किस देश में पाया जाता है? तो यूएसए में पाया जाता है, यूएसए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका में। तो विश्व में सर्वाधिक सड़क घनत्व निम्नलिखित में से किस देश में? यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्षिण अमेरिका का सबसे प्रमुख रेलमार्ग है। देखिए दक्षिण अमेरिका का सबसे प्रमुख रेलमार्ग है ब्यूनस आयर्स से बेलपराजो, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर, ऑप्शन सी, ठीक है, ब्यूनस आयर्स से बेलपराजो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिग इंच पाइपलाइन निम्नलिखित में से किस देश की है? बिग इंच पाइपलाइन यूएसए की है, यूएसए बिग इंच पाइपलाइन यानी कि पेट्रोलियम, पेट्रोलियम जो, पेट्रोलियम पदार्थों का परिवहन होता है। बिग इंच जो पाइपलाइन है उसमें क्या होता है ना, पेट्रोलियम पदार्थों का परिवहन होता है। जैसे न्यूजीलैंड में क्या होता है, पाइपलाइन से दूध का परिवहन होता है। जैसे हमारे भारत में क्या होता है, पाइपलाइन से तेल का परिवहन होता है। उसी प्रकार बिग इंच पाइपलाइन से यूएसए में क्या होता है, पेट्रोलियम पदार्थों का परिवहन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उपग्रह संचार की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? वर्ष 1970, 1960, 1980 या फिर 1950 में? तो राइट आंसर ऑप्शन ए होगा 1970 में। उपग्रह संचार की शुरुआत 1970 में हुआ था, ठीक है। भारत में उपग्रह का विकास 1980 के दशक में हुआ था, याद रखना है, ठीक है, भारत में 1980 के दशक में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गेट को किस वर्ष डब्ल्यूटीओ में बदल दिया गया? गेट यानी कि G A double T, GATT. GATT का फुल फॉर्म क्या है? इसकी स्थापना हुआ था 1948 को, याद रखना है 1948 को, ठीक है। गेट का फुल फॉर्म है general agreement on trade and tariff, ठीक है। फिर इसको बदलकर 1995 में डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में बदल दिया गया है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का जो हेडक्वार्टर है कहाँ पर है? जेनेवा में है। कहाँ पर? जेनेवा, याद रखना, स्विट्जरलैंड में। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो 1995 होगा। जी ए डबल टी को बदलकर डब्ल्यू टी ओ में बदला गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार एक स्वस्थ शहर में किन सुविधाओं का होना आवश्यक है? प्रदूषण रहित पर्यावरण ये आवश्यक है, समस्त व्यक्तियों के लिए आधारभूत सुविधाएं प्रदान करना ये भी आवश्यक है, सामुदायिक भागीदारी को निभाना ये आवश्यक है, यानी कि ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, उपरोक्त सभी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित में से किस आधार पर नगरीय बस्तियों का वर्गीकरण किया जाता है? नगरीय बस्तियों का वर्गीकरण किया जाता है जनसंख्या के आधार पर, ये तो सही है, बिल्कुल सही है। व्यावसायिक संरचना के आधार पर ये भी सही है, ठीक है, प्रशासनिक आधार पर ये भी सही है, यानी कि ऑप्शन डी होगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रामीण बस्तियों को किन आधारों पर वर्गीकृत किया जाता है? विन्यास के आधार पर, कार्य के आधार पर, आकृति के आधार पर, यानी कि यह सभी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नियोजित बस्तियां किसके द्वारा बसाई जाती है? नियोजित बस्तियां सरकार के द्वारा बसाई जाती है, ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जिन बस्तियों का विकास नदी घाटियों तथा उपजाऊ मैदानों के आ, मैदानों में होता है उसे क्या कहा जाता है? उसे संहत बस्ती कहा जाता है। संहत बस्ती, अब देखो संहत बस्ती क्या होता है। देखिए संहत बस्ती में क्या होता है ना, संहत बस्तियों में मकान एक दूसरे के एक दूसरे के पास बनाए जाते हैं और इन बस्तियों में रहने वाले लोगों का जो व्यवसाय होता है, जो कारोबार होता है, एक समान होता है, लगभग लगभग समान होता है। ये लोग समूह में रहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, भारत की संपूर्ण जनगणना की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? देखिए जनगणना की शुरुआत हुई थी 1872 को, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि संपूर्ण जनगणना, तो 1881 होगा राइट आंसर, 1881 होगा राइट आंसर। अगर पूछे कि भारत की पहली जनगणना तो 1872 में हुआ था, ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत सरकार ने युवाओं के चहुमुखी विकास हेतु किस वर्ष युवा नीति अपनाई? युवा नीति 2003 याद रखना, युवा नीति 2003 को अपनाई, ठीक है, भारत सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में मानव विकास सूचकांक के प्रमुख कारक है। ऐतिहासिक कारक सही है, सामाजिक सांस्कृतिक कारक बिल्कुल सही है, राजनीतिक कारक ये भी सही है, ये सभी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक अप्रवासियों के साथ कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? अप्रवासियों के साथ, ठीक है, कर्नाटक, दिल्ली, महाराष्ट्र या तमिलनाडु? तो राइट आंसर महाराष्ट्र होगा। महाराष्ट्र में बिहार और यूपी से लोग आकर बस जाते हैं, तो महाराष्ट्र होगा राइट आंसर, ठीक है। और सेकंड सेकंड पोजीशन पर है दिल्ली, याद रखना, और थर्ड पोजीशन पर है गुजरात, उसके बाद हरियाणा, ठीक है।
तो इसका राइट आंसर महाराष्ट्र होगा। महाराष्ट्र के बाद दिल्ली, उसके बाद गुजरात, उसके बाद हरियाणा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसने कहा था कि औद्योगिकरण नैतिकता पर्यावरण आध्यात्मिक के ह्रास का कारण है? किसने कहा था? गांधी जी ने कहा था, गांधी जी ने कहा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, वर्ष 2011 में भारत का नगरीकरण निम्न में कितना था? Thirty one point one percent था। याद रखना है 31.1%। ठीक है, 2011 के अनुसार भारत का नगरीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक महानगर में न्यूनतम जनसंख्या कितनी होनी चाहिए? देखो मिनिमम, मिनिमम कितनी होनी चाहिए? 10 लाख। ठीक है, और मैक्सिमम कितनी होनी चाहिए ना? 50 लाख। ठीक है, याद रखना है, यानी कि 10 लाख से 50 लाख। ठीक है, अगर 50 लाख से ज़्यादा है तो उसे क्या कहा जाता है? अगर 50 लाख से ज़्यादा है तो मेगा नगर कहा जाता है। याद रखना है, 50 लाख से ज़्यादा को क्या? मेगा नगर। ठीक है, तो 10 लाख से 50 लाख होगा, ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विभिन्न युगों में नगर के विकास के आधार पर नगरों को कितने वर्गों में विभाजित किया जाता है? तीन वर्गों में, तीन वर्गों में। प्रथम है प्राचीन, ठीक है, प्रथम है प्राचीन, जैसे, जैसे प्रयागराज है, प्राचीन में प्रयागराज, ठीक है, प्रयागराज। मध्यकालीन, मध्यकालीन में क्या आएगा? मध्यकालीन में आएगा दिल्ली, ठीक है, मध्यकालीन में दिल्ली। और आधुनिक में क्या आएगा? आधुनिक, आधुनिक में मुंबई आ जाएगा, ठीक है, मुंबई। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तीन होगा। विभिन्न युगों में नगर के विकास के आधार पर नगरों को तीन वर्गों में विभाजित किया गया, प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक। आधुनिक में मुंबई आएगा, प्राचीन में प्रयागराज जैसे, ठीक है, मध्यकालीन में दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पल्ली बस्तियां क्या होती है? पल्ली बस्तियां क्या होती है ना, छोटे छोटे गांवों का समूह होता है। पल्ली जो बस्तियां होती है ये छोटे छोटे गांवों का समूह होता है, इतना याद रखना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, गुच्छित बस्तियां कहाँ पाई जाती है? गुच्छित बस्तियां, ये गुच्छित बस्तियां क्या होती है? यानी कि जो घर होता है ना वो सटे हुए तथा गलियां संकरी होती है। गुच्छित यानी कि जो घर होता है वो सटे हुए तथा गलियां संकरी होती है, यानी कि नागालैंड में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में कुल बोए गए क्षेत्र के लगभग कितने प्रतिशत भाग पर अनाज का उत्पादन होता है? आ, अनाज का 54% होगा। अनाज का उत्पादन कितना? 54%। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में कुल पूर्ण पूर्ति योग्य भौम जल संसाधन कितना है? ना।
432 घन यानी कि किलोमीटर क्यूब होगा, घन किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्तमान में भारत में कितने तेल शोधन कारखाने हैं? ना तेईस है, ऑप्शन सी होगा right answer. Next question, Tata लोहा इस्पात कारखाना की स्थापना किस वर्ष हुई थी? यानी कि टाटा, टाटा की स्थापना 1907 में हुआ था, ठीक है। जमशेद जी टाटा ने किया था। स्वर्णरेखा नदी के किनारे है, ठीक है, जमशेदपुर। और याद रखना 1911 में उत्पादन स्टार्ट हुआ, प्रोडक्शन 1911 में स्टार्ट हुआ, तो राइट आंसर 1907 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की विभिन्न पंचवर्षीय योजनाओं की प्रमुख उपलब्धियां क्या है? ना देखिए, प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि बिल्कुल सही है, कृषि में व्यापक सुधार ये भी सही है, जीवन की गुणवत्ता में सुधार ये भी सही है, ये सभी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना किस एक नगर को आपस में नहीं जोड़ती है? आ, कहा है नहीं जोड़ती है। देखिए स्वर्णिम चतुर्भुज में मुंबई, ठीक है, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, ये चार शहर है। स्वर्णिम चतुर्भुज कहा है ना, तो चेन्नई, ठीक है। देखिए याद रखना है मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, ठीक है। तो आपस में नहीं जोड़ती है, मतलब भोपाल को नहीं जोड़ती है, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और दिल्ली को जोड़ती है, तो इसका राइट आंसर भोपाल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में वायु परिवहन की शुरुआत कब हुई? ना वायु परिवहन की शुरुआत 1911 में हुआ, 1911 होगा, तो 42 का जो राइट आंसर वो बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंतःस्थलीय जलमार्ग प्राधिकरण की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1986 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वर्ष में पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित हुआ था? रेडियो यानी कि 1923 में हुआ था रेडियो, याद रखना है 1923 में, ठीक है। और आपको याद रखना है कि रेडियो क्लब ऑफ बॉम्बे द्वारा प्रसारित किया गया था, क्या ना, रेडियो क्लब ऑफ बॉम्बे, ठीक है। और 1936 में, 1936 में क्या नाम रखा गया? All India Radio, All India Radio 1936 में। उसके बाद उन्नीस सौ सत्तावन में क्या रखा गया ना, आकाशवाणी, आकाशवाणी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, पारादीप बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? पारादीप किस राज्य में? उड़ीसा में। छियालीस को देखिए, निम्नलिखित में कौन सा अम्ल वर्षा का एक कारण है? वायु प्रदूषण, अम्ल वर्षा का कारण वायु प्रदूषण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, निम्नलिखित रोगों में कौन सा रोग ठोस अवशिष्टों के कारण होता है? अच्छा, ठोस अवशिष्ट यानी कि ये सभी होगा। चलिए इसको समझते हैं। देखिए देखिए, कारखानों, विद्युत गृहों तथा भवन निर्माण या विध्वंस से उत्पन्न मलबा एवं राख गंभीर समस्या उत्पन्न कर रहा है। ठीक है, इनसे होता है टाइफाइड होता है, टाइफाइड होता है, उसके बाद गला घोंटू होता है, हैजा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन से लक्षण गंदी बस्तियों के सूचक है? देखिए, बहुत अधिक भीड़ भाड़, ये सही है। ठीक है, ये सूचक है गंदी बस्तियों का। पटरियों के किनारे बसी बस्तियां, ये भी ठीक सही है। गंभीर जोखिम जोखिम युक्त, ये भी सही है, ये सभी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण ग्रामीण शहरी प्रवास का प्रतीक हो रहा है? नगरों को नगरों में मजदूरों की मांग बिल्कुल सही है और ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार के अधिक अवसर, ये गलत है, बी गलत है। सी को देखिए, असंतुलित विकास से शहरी प्रवास, ये सही है, यानी कि ए और सी दोनों, ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। अंतिम क्वेश्चन को देखिए, अंतिम क्वेश्चन को देखिए, भूनिम्नीकरण के प्रमुख कारण क्या है? भूनिम्नीकरण के प्रमुख कारण क्या है ना, ये सभी होगा, मृदा अपरदन, लवणता, भू क्षारता, ये सभी। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और दोस्तों में शेयर करें, और अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.